क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि एक जैसा नाश्ता देख देख कर खा खा कर बोर हो जाए पूरे तरीके से? तो इसलिए आज मैं आपके लिए एकदम से नई रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आज हम बनाएंगे कम तेल का बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता, जिसे बच्चे भी बहुत शौक से खाएंगे और इसे खाने के लिए किसी चटनी वगैरह की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए बिना देरी किए हुए इस नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है एक इंच अदरक का टुकड़ा, जिसको हमने दो पार्ट में डिवाइड करके एक मिक्सी के जार में डाल दिया है। साथ ही में इसमें जाएंगे पाँच से छह लहसुन के जवे और इसमें हम डालेंगे एक हरी मिर्च, जिसको हमने तीन पार्ट में डिवाइड कर लिया है, वो हम इसमें डाल देंगे। और इसमें हम डालेंगे हरा धनिया। हरे धनिया को धोने के बाद हमने इसमें इसको डाल दिया है और इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसको बिल्कुल फाइन ग्राइंड करा है, जैसे कि हम हरे धनिया की चटनी करते हैं उसी तरीके से हमने धनिया की चटनी बनाकर तैयार कर ली है। इसको हमने एक बाउल में ट्रांसफर कर लेना है। धनिया की चटनी को हमने एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। धनिया की चटनी हमारी बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हुई है। इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच के करीब नमक और साथ ही में इसमें जाएगा एक कप के करीब आटा। आप किसी कटोरी या कप से भी मेजरमेंट कर सकते हैं। इसमें हमने आधा आटा डाला है और इसको यहाँ पर हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस स्टेज पर हमने पानी को बिल्कुल नहीं डालना है। तो यहाँ पर हमने आटे को धनिया की चटनी में अच्छे से मिक्स कर लिया है और जो बाकी का बचा हुआ आटा है वो भी हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने टोटल एक कप के करीब आटा लिया था, वो हमने हरे धनिया की चटनी बनाई थी उसमें डाल दिया है और इसको यहाँ पर हमने मिक्स करते हुए अच्छे से मसलते हुए इसका जो डो है वो बनाकर तैयार कर लिया है। तो यहाँ पर हमने पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करा है। तो यहाँ पर हम पंच लगाते हुए और आटे को अच्छे से मसलते हुए इसका एकदम परफेक्ट डो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो जैसे कि हम रेगुलरी में डो बनाते हैं आटे का, उसी तरीके से हमने डो बनाकर तैयार कर लिया है। यहाँ पर हमने लिया है एक मिक्सिंग बाउल और इसमें हम डालेंगे एक कप के करीब गेहूं का आटा। साथ ही में इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच के करीब नमक। इसको हमने हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसमें हम डालेंगे पानी। तो यहाँ पर स्टार्टिंग में हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथों से हमने इसको अच्छे से मिक्स करते हुए और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका भी हमें एक डो बनाकर तैयार कर लेना है। जैसे कि हमने हरे धनिया की चटनी का जो डो बनाया था उसी तरीके से हमने इसका भी डो बनाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर हमने आटे को अच्छे से मसलते हुए और पंच लगाते हुए इसका भी एकदम डो बनाकर तैयार कर लिया है। दोनों डो हमारे बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो चुके हैं, ना ज़्यादा सॉफ्ट है ना ज़्यादा हार्ड है। तो यहाँ पर हमने फिर से एक मिक्सिंग बाउल लिया है और इसमें हम डालेंगे एक कप के करीब बेसन। आप किसी कटोरी या कप से मेजरमेंट कर लीजिए। और यहाँ पर हमने लिया है पानी। तो यहाँ पर हमने आधा कप के करीब पानी लिया है। पहले हम थोड़ा पानी इसमें डालेंगे और इसको यहाँ पर हमने ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। तो यहाँ पर हमने थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है ताकि इसमें एक भी लम्स ना पड़े। तो यहाँ पर जो टोटली हमने आधा कप के करीब पानी है वो इसमें डाल दिया है और इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। तो यहाँ पर ये अच्छे से ब्लेंड हो चुका है और इसमें एक भी लम्स नहीं पड़ा है। तो यहाँ पर ये अच्छे से ब्लेंड हो गया है। इसमें हम डालेंगे आधी प्याज। तो यहाँ पर हमने आधी प्याज को फाइन चॉप कर लिया था, वो हम इसमें डाल देंगे। साथ ही में हम इसमें डालेंगे एक गाजर जिसको हमने कद्दूकस कर लिया था, वो हमने इसमें डाल दी है। और इसमें अब जाएगी एक हरी मिर्च जिसको हमने फाइनली चॉप किया था, वो भी हमने इसमें डाल दी है। और इसमें हम डालेंगे हरा धनिया। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा हरा धनिया लिया था, वो हमने चॉप करके इसमें डाल दिया है। और इसमें हम डालेंगे आधा छोटी चम्मच के करीब नमक, आधी छोटी चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर, साथ ही में इसमें जाएगा एक छोटे चम्मच के करीब धनिया पाउडर और इसमें हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। और इसमें आप चाहे अपने मनपसंद के हिसाब से सब्जियां डाल सकते हैं। और इसमें अब जाएगा आधी छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच अजवाइन। इन चीज़ों को डालने के बाद हमने इन चीज़ों को अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। तो यहाँ पर आप मेथी, बंद गोभी, जो भी सब्जी आपको पसंद हो आप डाल लीजिए, बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आएंगी। तो यहाँ पर हमने इनको अच्छे से मिक्स कर लिया है ताकि जो सब्जियाँ हैं वो बेसन में अच्छे से मिक्स हो जाएं। इसको हमने रखना है एक साइड में। अब हम चलते हैं काउंटर की तरफ और अब हम आटा लेंगे। जो हमने धनिए वाली और जो सादा आटा लिया था वो हमने यहाँ पर ले लिया है और इन दोनों को हमने एक दूसरे के ऊपर अच्छे से चिपका देना है। तो यहाँ पर हमने हाथों से इन दोनों को अच्छे से चिपका दिया है और इन पर यहाँ पर हम लगाएंगे थोड़ा सा सूखा आटा। तो यहाँ पर हमने सूखा आटा लगा लिया है और हाथ से इनको अच्छे से प्रेस कर लिया है और इसको यहाँ पर हम हाथ में उठाएंगे और इस तरह से हमने दोनों आटों को अच्छे से चिपका देना है। जो धनिए वाला और जो सादा आटा है वो अच्छे से चिपक जाएंगे और हाथों से इनको प्रेस करने के बाद हम बेल लेंगे। तो यहाँ पर हम जो नॉर्मली रोटी बेलते हैं उसी तरह से हम इसकी रोटी बेलकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने इस तरह से रोटी बेलकर इसकी तैयार कर ली है। दोनों रोटियां बराबर बेलकर तैयार हुई हैं और ये आपस में अच्छे से चिपक भी गई हैं। तो यहाँ पर ये देखिए इस तरीके से हमने जो रोटी है बनाकर तैयार कर ली है और इसको हमने एक साइड से इस तरह से फोल्ड करते हुए इसका हमने एक रोल बनाकर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर हमने इस तरीके से इसको फोल्ड करना है ताकि जो धनिए वाला आटा है वो अंदर को आए और जो सादा आटा है वो ऊपर को आए। तो इसका हमने यहाँ पर एक रोल बनाकर तैयार कर लिया है और अब हम लेंगे एक चाकू और इसके पीस कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसको आधे आधे इंच की दूरी पर कट किया है। तो यहाँ पर हमने जो सारे पीसेस हैं वो कट कर लेने हैं। तो आधे आधे इंच की दूरी पर हमने इसको कट करना है और जो सारे पीसेस हैं वो इस तरीके से हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने जो सारे पीसेस हैं वो कट कर लिए हैं। तो यहाँ पर आप देखिए कितनी बढ़िया इसकी जो डिज़ाइन है वो बनकर आई है। तो यहाँ पर हम इसको हाथों में उठाएंगे और इसको हल्का सा चपटा कर लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए कितनी बढ़िया इसकी जो डिज़ाइन है वो बनकर तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पर हमने सारी जो पेड़े हैं वो इस तरह से बनाकर तैयार कर लिए हैं। यहाँ पर हम लेंगे एक करछी और करछी के ऊपर हम एक पेड़ा रखेंगे और हाथों से इसको हल्का सा प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर हम हाथों से इसको अच्छे से फैला लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से फैला लिया है और इसके ऊपर हम रखेंगे स्टफिंग। तो करछी को हम पहले एक काउंटर पर रख देंगे और इसके ऊपर हमने आधे चम्मच के करीब स्टफिंग रख दी है और इसको हम एक साइड से उठाएंगे, फिर हम दूसरे साइड से उठाएंगे और इसको यहाँ पर हम अच्छे से प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पर हम पहले एक साइड से इसको अच्छे से प्रेस कर देंगे, फिर हम इसको दूसरे साइड से प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर हमने दोनों साइड से इसको अच्छे से प्रेस कर देना है। स्टफिंग को हमने अंदर कर लेना है और इसको यहाँ पर हम इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। इससे जो डिजाइन है वो बहुत ही ज्यादा बढ़िया बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर जो डिजाइन है वो भी बढ़िया बनकर तैयार होगी और इसकी स्टफिंग भी बिल्कुल बाहर नहीं निकलेगी। तो यहाँ पर हमने इसको इस तरीके से इसकी जो डिजाइन है बनाकर तैयार कर ली है। ये बहुत ही बढ़िया डिजाइन बनकर तैयार हो चुकी है। तो इसी तरह से हमने दूसरा पेड़ा उठाना है और इसको हमने करछी पे अच्छे से प्रेस करना है ताकि जो डिजाइन है वो अच्छी उभर कर आए।
और इस पर हमने रखना है स्टफिंग को और इसका हमने पहले एक साइड उठाना है और दूसरे साइड को हमने इसमें चिपका देना है। तो यहाँ पर हम पहले इसको सेंटर में चिपकाएंगे और फिर हम इसको साइडों से हल्के से प्रेस करेंगे ताकि जो डिज़ाइन है वो अच्छे से चिपक जाए। तो यहाँ पर हमने अच्छे से इसको प्रेस करना है, स्टफिंग को हमने अंदर कर लेना है। तो ये देखिए कितनी बढ़िया जो डिज़ाइन है बनकर तैयार हुई है और इसको हमने एक साइड से फोल्ड करते जाना है और ये डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगती है और बहुत ही ईजिली बनकर तैयार हो जाती है। तो लीजिए हमारी बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन बनकर तैयार हो चुकी है। तो इसी तरह से जो सारे पीसेज हैं उनके हमने डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। तो लीजिए जो सारी डिज़ाइन है ये देखिए कितनी उभर कर हमारी जो डिज़ाइन है वो आई है। आपको करछी पर रखना है तो काफ़ी अच्छे से इसको प्रेस करना है। तो ये देखिए डिज़ाइन हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पर हमने ली है इस तरीके की छलनी और इस पर हम लगाएंगे ब्रश की हेल्प से ऑयल। ऑयल को हमने यहाँ पर अच्छे से लगा लेना है और जो सारे पीसेस है वो हमने इसके ऊपर एक एक करके रख देना है। तो यहाँ पर हमने सारे पीसेस को एक एक करके रख दिया है। तो यहाँ पर जो हमने ऑयल लगाया है इससे ये एक दूसरे के ऊपर चिपकेंगे नहीं। तो यहाँ पर आपके जितने पीस आए आप उतने पीस रख दीजिए और इसके ऊपर भी हमने अच्छे से ऑयल लगा लेना है। ऑयल लगाने से क्या होगा, ये एक दूसरे के ऊपर चिपकेंगे भी नहीं और ईजिली निकल भी जाएंगे। तो यहाँ पर अच्छे से हमने इनके ऊपर ऑयल लगा लिया है और अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर हमने कढ़ाई में एक लीटर के करीब पानी को अच्छे से गर्म कर लिया है और इसके ऊपर जो हमने छलनी ली थी वो हम रख देंगे। तो यहाँ पर हमने छलनी को कढ़ाई के ऊपर रख दिया है और इसको हम कवर कर देंगे। तो यहाँ पर हम इसको 10 मिनट के लिए कवर कर देंगे। तो 10 मिनट हो चुके हैं तो हम इसको खोल कर देखते हैं। तो ये देखिए ये काफ़ी अच्छे से स्टीम हो चुकी हैं और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती हैं। तो इनको हमने निकाल कर ठंडा होने देना है। तो यहाँ पर हमने इनको निकाल लिया है और ये काफ़ी अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। तो यहाँ पर मैं आपको एक हाथ से उठाकर दिखाती हूँ। देखिए कितनी बढ़िया जो डिज़ाइन है वो बनकर तैयार हुई है और ये काफ़ी अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। तो अब हम चलते हैं काउंटर की तरफ। और ये बिना फ्राई किए हुए भी गर्मा-गर्म बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पर आप इसको इस तरीके से कट करके बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं। तो यहाँ पर ये बिल्कुल भी चिपके नहीं है क्योंकि हमने इसमें ऑयल लगाया था और ये बहुत ही ईजिली निकल गए हैं और इसमें हमने हरे धनिया की चटनी का इस्तेमाल किया है तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो यहाँ पर आप इस तरह से काट कर बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर हमने जो सारे पीसेज हैं वो कट कर लिए हैं, लेकिन हम यहाँ पर इनको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर हमने गैस पर एक पैन रखा है और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के करीब ऑयल। ऑयल को हमने अच्छे से गर्म कर लेना है और इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब राई। राई हमने इसमें डाल देनी है और इसमें अब जाएगा आधी छोटी चम्मच के करीब जीरा। इसको हमने अच्छे से क्रेकल कर लिया है और इसमें जो सारे पीसेज हैं वो हम एक एक करके डाल देंगे। और जो ये नाश्ता है वो कम तेल में हम बना रहे हैं और ये टेस्टी होने के संग संग हेल्दी भी है। अगर आप चाहें तो इनको फ्राई कीजिए, अगर आपको फ्राई नहीं करना है तो आप इनको ऐसे भी खा सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सारे पीसेस इसमें डाल दिए हैं और इसमें हम डालेंगे आधा छोटी चम्मच के करीब नमक, आधी छोटी चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। और सारी चीज़ें डालने के बाद हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस के फ्लेम को हमने लो रखना है। लो फ्लेम पर हमने इनको अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो ये बिना फ्राई किए हुए भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप चाहें तो इनको फ्राई करके भी खा सकते हैं। तो चटपटा सा जो नाश्ता है तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, तरोताज़ा हो जाएंगे इसे खा के। तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। हरे धनिया को डालने के बाद हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर हमने बहुत ही कम मसालों का इस्तेमाल किया है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होते हैं। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। गैस के फ्लेम को हमने बंद कर दिया है। तो चलिए बिना देरी किए हुए इसे सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए, हमारा बहुत ही चटपटा और हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। और जो ये नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और जो हरे धनिए हमने डाले थे वो इनके ऊपर अच्छे से लग चुके हैं और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार हुए हैं। यदि आज की ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरी और भी ऐसी वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, ये बिल्कुल फ्री है। साथ ही बेल आइकन के बटन को क्लिक ज़रूर करें, इससे मेरे सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। ना तो आपको इसको खाने के लिए किसी चटनी, दाल, रायता वगैरह की ज़रूरत है, बस आप इसका एक पीस उठाइए और ऐसे ही इंजॉय कीजिए। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी बनकर तैयार होते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।